हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे the fertilizers and chemical Travancore limited में आई हुई वैकेंसी के बारे में, जहां पे diploma और ITI के बहुत सारी ब्रांच एलिजिबल है। तो इसके बारे में हम यहां पे डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा रिक्वेस्ट है, हमने जो है Electrical Electronic की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है, जो लगभग आठ वीडियोज़ जो है अभी तक डाल रखे हैं Electrical Electronic के। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख लें। और वो जो वीडियोज़ हैं आने वाले जितने भी जेई लेवल के एग्ज़ाम है, चाहे वो रेलवे के एग्ज़ाम हो, आपका D R D O tier two के एग्ज़ाम हो, N P C L, B R C, सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उस वो वीडियो जो है आप ज़रूर देखें, प्लेलिस्ट में जो है आपको वहाँ से मिल जाएगा। सो फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। आज हम fertilizer and chemical Travancore limited में आए हुए वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो तरह की वैकेंसी है। पहला जो है आपका अप्रेंटिसशिप के लिए है, जिसमें Diploma candidate एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे देखते हैं क्या-क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इससे रिगार्डिंग। तो ये जो आपका Diploma अप्रेंटिसशिप है, ये जो है एक साल का है यहाँ पे। और यहाँ पे जो आपको स्टिपेंड प्रोवाइड किया जाएगा आठ हज़ार पर मंथ जो है आपका स्टिपेंड प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ पे sixty percentage general candidate और ओ बी सी कैंडिडेट के कैंडिडेट जो है यहाँ पे एलिजिबल हैं। बाकी जो S C S T candidate हैं उनके लिए फिफ्टी परसेंटेज जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। एज लिमिट की बात की जाए तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है तेईस साल रखी गई है। बाकी पाँच साल का रिलैक्सेशन एस सी एस टी को और तीन साल का रिलैक्सेशन जो होता है ओ बी सी कैंडिडेट को यहाँ पे दिया जाएगा। अब हम बात करेंगे नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे जो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ है, तो यहाँ पे केमिकल इंजीनियरिंग के जो है पंद्रह नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के जो है तेरह, सिविल इंजीनियरिंग के जो है पाँच, देन Electrical Electronic के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए पाँच सीट है। देन यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एंड टेलीकम्युनिकेशन, इंस्ट्रूमेंटेशन और मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात की जाए तो यहाँ पे दस पोस्ट है और इंस्ट्रूमेंटेशन इलेक्ट्रॉनिक की जो सीट है यहाँ पे चार है। Then diploma in commercial practice की सीट जो है पाँच है। तो ये जो है यहाँ पे Diploma के कैंडिडेट एलिजिबल है। सिक्सटी परसेंटेज होना ज़रूरी है अगर आप जनरल हो या फिर ओबीसी हो, और फिफ्टी परसेंट जो है S C S T candidate के यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। देन दूसरी पोस्ट जो थी आपका ITI के लिए थी, तो ITI के लिए हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कौन कौन सी ट्रेड जो है यहाँ पे एलिजिबल है। तो देखिए ITI की बात किया जाए यहाँ पे, तो यहाँ पे जो ITI के कैंडिडेट है उसमें फिटर की, मैकेनिक्स की, इलेक्ट्रीशियन की, प्लम्बर की, motor vehicle, carpenter, diesel, instrument mechanics, welder, painter, then front office assistant की यहाँ पे वैकेंसीज है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात की जाए नाइन्टी एट है ITI के लिए और 57 जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है Diploma के लिए। देन यहाँ पे कितना इनको ITI वालों को कितना स्टिपेंड वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा यहाँ पे, तो देखते हैं यहाँ पे जो Diploma जो ITI वाले कैंडिडेट हैं उनको जो है पहले साल जो है छः हज़ार यहाँ पे स्टिपेंड प्रोवाइड किया जाएगा। और ये इनका जो है दो तरह का यहाँ पे स्टिपेंड है, एक है छः हज़ार सात सौ सत्तर रुपये पर मंथ, देन दूसरा जो है छः हज़ार अठारह। देन यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो है आपका ITI होना ज़रूरी है, जैसा कि मैंने आपको जो ट्रेड बताया यहाँ पे। देन यहाँ पे बात किया जाए तो सिक्सटी परसेंटेज जो है आपका रिक्वायरमेंट है ITI में, और फिफ्टी परसेंट जो है S C S T candidate के लिए। सिलेक्शन प्रोसीजर की भी बात करेंगे यहाँ पे। एज लिमिट की पहले बात कर लेते हैं तो एज लिमिट जो है तेईस साल रखी गई है और यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जा रही है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करते हैं तो जो इसमें आपका सिलेक्शन होगा, आपके जो 50 परसेंटेज मार्क्स है वो क्वालिफाइंग, मतलब जो आपने एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया गया है किया है उसके बेसिस पे 50 परसेंटेज मार्क का वेटेज दिया जाएगा। देन 50 परसेंट जो है आपके यहाँ पे रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट की डेट वगैरह वो सारा जो है आपको मेल के थ्रू बता दिया जाएगा। और अब हम बात करते हैं कि इस फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है। तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए हम पहले Diploma वाले की बात करेंगे, देन ITI की बात करेंगे। तो जो Diploma वाले कैंडिडेट है, ये जो आपको यहाँ पे लिंक दिख रहा है, इस लिंक को आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर जाएगा, वहाँ से आप इस फॉर्म को पहले रजिस्ट्रेशन करना है। देन यहाँ पे एक और लिंक आपको प्रोवाइड कर जाएगा जिससे आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। तेईस जनवरी 2019 जो है इसकी लास्ट डेट है। और ITI candidate की बात की जाए तो वो जो है यहाँ पे पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे अप्रेंटिसशिप के लिए, देन जाके वो इस फॉर्म को फिलअप करेंगे तेईस जनवरी से पहले। तो इस प्रकार जो है आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। बाकी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप जो है इस फॉर्म को हमारे वेबसाइट के थ्रू भी जान सकते हैं, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक जो है प्रोवाइड कर जाएगा, वहाँ से भी आप इस फॉर्म को जान सकते हो। सो फ्रेंड, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन फैक्ट जो fertiliser and chemical Travancore limited में आए हुए वैकेंसीज़ के बारे में। आशा करता हूँ ये वीडियो जो है फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है उनको पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching and listening.